जय हिंद साथियों। तो जेवर एयरपोर्ट के लिए एक और बड़ी अपडेट, बड़ी खबर। एयरपोर्ट से दोस्तों जो नहर प्रभावित होंगी उनको चार जगह, ठीक है, यानी चार नहरों को दोस्तों चार जगह शिफ्ट किया जाएगा। पूरी खबर आप सभी यहाँ पर जान लीजिए दोस्तों। जेवर में प्रस्तावित नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट परियोजना की ज़मीन से होकर गुजरने वाली नहरों यानी वाटर बॉडीज़ को शिफ्ट करने का प्लान शुरू हो गया है। यह काम उत्तर प्रदेश सिंचाई विभाग दोस्तों करने वाला है। देखिएगा, विकासकर्ता कंपनी को ज़मीन पर कब्जा देने से पहले इस तरह के काम पूरे कराए जाने हैं। इन कामों को प्रशासन प्राथमिकता के आधार पर कर रहा है ताकि परियोजना को समय पर पूरा कराया जा सके। दूसरी ओर दोस्तों नहरों के शिफ्टिंग पर आने वाले खर्च की जिम्मेदारी Yamuna expressway industrial development authority यानी यीडा उठाएगा। एयरपोर्ट के लिए पहले चरण के लिए तेरह सौ चौंतीस हेक्टेयर ज़मीन का अधिग्रहण किया जा चुका है। यह ज़मीन छः गाँवों मतलब की शामिल थी। प्रशासन ने ज़मीन का अधिग्रहण करके यमुना प्राधिकरण को सौंप दिया है। प्राधिकरण ने ज़मीन की हदबंदी यानी घेराबंदी भी दोस्तों करके पूर्व सैनिकों को तैनात कर दिया है। उस पर पूर्व सैनिक जितने भी हैं, ताकि किसी तरह का कोई अतिक्रमण न हो सके। विकासकर्ता कंपनी को ज़मीन सौंपने से पहले परियोजना से संबंधित कामों को पूरा कराया जा रहा है। यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण से मिली जानकारी के मुताबिक परियोजना में आने वाले वाटर बॉडीज यानी नहर, नाला इत्यादि को शिफ्ट किया जा रहा है। यह काम उत्तर प्रदेश सिंचाई विभाग कर रहा है। नहरों को परियोजना से बाहर शिफ्ट किया जाएगा ताकि परिस्थिति पर प्रतिकूल असर ना पड़े। दूसरी ओर एयरपोर्ट के विकास में कोई बाधा उत्पन्न न हो, इसके लिए सिंचाई विभाग ने काम शुरू कर दिया है। तो दोस्तों पथवा नाला है, बजौता डिस्ट्रीब्यूटरी है, दयानतपुर माइनर है, किशोरपुर माइनर है। तो दोस्तों ये सभी फिक्स इस मतलब इसमें से शिफ्ट किए जाने हैं। दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं। फिलहाल थैंक यू एंड बाय।